हमने आपको कुबेर साधना या कुबेर आराधना के बारे में बताया था। कुबेर आराधना का मंत्र है ओम कुबेराय नमः। आइए जानते हैं कुबेर साधना के कुछ नियम। सर्वप्रथम अगर आप संकल्प लेके करते हैं तो बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट आता है। जैसे अगर आपने संकल्प लिया कि मैं आज से कुबेर साधना का आरंभ करता हूँ और कुबेर जी आप हमारे कष्टों को दूर करें, हमारे भंडार भरे और धन्य धान की वृद्धि करें। उसके पश्चात आप इन नियमों का पालन करें। आपने साधना आरंभ कर दिया, जैसे किसी शुभ दिन, दिवाली, दशहरा या होली का दिन हो, या फिर पूर्णिमा या फिर अमावस्या, दस माला आपने कर लिया। अब जानते हैं कि आप कुबेर जी के साधना के नियम कैसे पालन करें। इनका प्रयत्न करें कि आप सदैव हल्की खीर का भोजन करें या सादा भोजन करें, सत्यवादी रहे, ब्रह्मचर्य का पालन करें। और कुबेर साधना अगर आप कर रहे हैं तो दिन में कदापि ना सोए। कोशिश करें कि आप एक ही बार भोजन करें और जहाँ तक हो सके जितना पॉसिबल हो आपके लिए कम बोले, आवश्यकता पड़ने पर ही बोले, अर्थात मौन व्रत धारण करें। रात्रि में कुछ भी ना खाए और केवल दिन में खाए, और संभव हो तो आप भूमि पर सोए, अर्थात ज़मीन पर सोए। इससे कुबेर जी प्रसन्न होते हैं। और रक्त चंदन विशेष रूप से अपने माथे पे लगाए और श्वेत रंग के पदार्थ का सेवन करता रहे, अर्थात जैसे कि खीर। कपड़े भी सादे पहने, श्वेत रंग के कपड़े हैं तो अति उत्तम है। भोजन सादा हो और सादगी के साथ अपने जीवन व्यतीत करें साधना काल में। अगर आप ग्यारह दिन की साधना करते हैं तो रोज दस माला करें कम से कम। बाकी आपकी इच्छा, आपकी श्रद्धा, आप चयन कर सकते हैं बीस माला, इक्कीस माला या उससे भी अधिक। और लंबे दिन की साधना है जैसे इकतालीस दिन या इक्कीस दिन की, तब भी आप कम से कम दस माला करें। लेकिन अगर आप कुछ महीनों की, जैसे छः मास या साल भर की साधना करना चाहते तो आप एक माला से भी कार्य चला सकते। लेकिन अगर आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए तो आप कम से कम दस माला करें। और मंत्र भी बहुत ही साधारण सा है, अर्थात छोटा सा मंत्र हमारा कहने का तात्पर्य है ओम कुबेराय नमः।